बिहार के पूर्व शिक्षा मंत्री और जेडीयू विधायक मेवालाल चौधरी का सोमवार की सुबह निधन हो गया। मेवालाल चौधरी की कोरोना रिपोर्ट तीन दिन पहले पॉजिटिव आई थी। उसके बाद उन्हें पटना के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। सोमवार की सुबह करीब साढ़े चार बजे उन्होंने अपनी आखिरी सांस ली। मेवालाल चौधरी मुंगेर के तारापुर से विधायक थे। नीतीश सरकार में उन्हें साल 2020 में शिक्षा मंत्री बनाया गया था, मगर उनके शिक्षा मंत्री बनाने की घोषणा के बाद विरोध शुरू हो गया था। विपक्ष ने उनके ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। विरोध के बाद मेवालाल चौधरी ने कार्यभार ग्रहण करने के दो घंटे बाद ही अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। मेवालाल चौधरी पर भीसी रहते हुए घोटाले का आरोप था। उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ था। हालांकि इस मामले में चार्जशीट नहीं दाखिल की गई थी। मुकदमा दर्ज होने के बाद मेवालाल चौधरी को एंटीसिपेटरी बेल मिल गई थी। बता दें, बिहार में कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। पिछले 24 घंटे में कोरोना के छियासी सौ नब्बे मरीज सामने आए हैं। राजधानी पटना में एक दिन में बाईस सौ नब्बे केस मिले हैं। राज्य में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या अब चौवालीस हजार सात सौ पहुंच गई है। वहीं मेवालाल चौधरी के निधन पर बिहार के राजनीतिक गलियारों में शोक की लहर है। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।